हेलो एवरीवन, इंडिया के पहले बायो प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। तो बिना किसी देरी के लाइक बटन पे क्लिक करके अपनी टिकट कंफर्म कर लीजिए और इस सफ़र से जुड़ जाइए और फ्रेंड के साथ शेयर करके उन्हें भी इस सफ़र का हिस्सा बनाइए। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है।
आज का हमारा टॉपिक है Types of RNA. RNA कितने प्रकार के होते हैं? तो RNA तीन प्रकार के होते हैं, m RNA, t RNA, r RNA. तो ये तीनों RNA डीएनए से बनते हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि तीन बेसिक RNA होते हैं, लेकिन इन तीन RNA के अलावा भी और RNA होते हैं। तो आइए जानते हैं ये RNA कैसे बनते हैं। डीएनए TRANSCRIPTION के द्वारा TRANSCRIPTION के द्वारा RNA बनाता है। ये RNA दो प्रकार के बनते हैं, एक होता है non coding RNA जो कि 80% भाग होता है, एक होता है coding RNA, ये 20% भाग होता है। ये coding RNA को हम m RNA कहते हैं और ये non coding RNA है, ये t RNA और r RNA बनाता है। ये दो RNA बनाता ही है, लेकिन एक RNA का फॉर्म are बनाता है, इसको कहते हैं हम other types of RNA, other types of RNA. ये RNA कौन-कौन से होते हैं, उनका नाम लिख लीजिए। फर्स्ट RNA तो होता है जो वो होता है माइक्रो RNA. माइक्रो RNA ये 20 टू 24 न्यूक्लियोटाइड का होता है, ठीक। जो non coding RNA है ये फर्दर डिवाइड होके t RNA बनाता है, यानी ट्रांसफार्मर RNA. जो ट्रांसफार्मर RNA यानी एक जगह से दूसरे जगह जा, ले जाने वाला, ये प्रोटीन को अपने साथ लेके, अमीनो एसिड जो होता है उस कण को अपने साथ लेके TRANSLATION की प्रक्रिया में भाग लेता है। लेकिन जो राइबोसोमल RNA है ये भी TRANSLATION की प्रक्रिया में भाग लेता है, लेकिन ये बेस में जुड़ता है, ना कि प्रो-, अमीनो एसिड को इधर से उधर ले जाता है। लेकिन इसका काम क्या होता है, प्रोटीन बनाना, ठीक है। तो जो अदर टाइप्स RNA होते हैं वो इनके अलावा बनते हैं। इनका काम भी होता है TRANSLATION और TRANSCRIPTION की प्रक्रिया में भाग लेना, लेकिन ये सब RNA एक अपवाद है क्योंकि ये TRANSLATION की प्रक्रिया को रोकते हैं, इनहिबिट करते हैं। तो जो माइक्रो RNA होता है ये 20 टू 24 न्यूक्लियोटाइड का होता है। इसको हम एंडोजीनस भी कहते हैं क्योंकि ये जो RNA होता है वो अंदरूनी तरफ पाया जाता है, इसको एंडोजीनस कहते हैं इसलिए। दूसरा RNA है स्मॉल इंटरफेरिंग RNA.
interfering RNA, इसको हम एस I R N A भी कहते हैं। ये भी twenty two twenty four nucleotide का होता है, यानी छोटा होता है। लेकिन ये क्या होता है, ये एक्सोजीनस होता है, यानी बाहर पाया जाता है, सेल्स के बाहर पाया जाता है। एक्सोजीनस होने के कारण इसको हम वायरल RNA भी कहते हैं। Small interfering RNA viral RNA भी होता है। और थर्ड अगर हम इसको लिखेंगे, थर्ड है हमारा long non coding RNA, long non coding RNA. ये RNA और RNA से बड़ा होता है, यानी इसका जो न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस है वो 200 न्यूक्लियोटाइड का है। ठीक, इसको शॉर्ट फॉर्म में हम L N C R N A कहते हैं। ठीक, ये भी TRANSLATION में भाग लेता है। और हम लास्ट RNA को अगर देखें, फोर्थ RNA, तो वो होता है स्मॉल न्यूक्लियर RNA या साइटोप्लाज्मिक RNA. ये जो RNA होता है ये केंद्रक में यानी न्यूक्लियर में या साइटोप्लाज्म में पाया जाता है। ठीक है, ये RNA, इस RNA का शॉर्ट फॉर्म हम लिखते हैं एस सी और इसका लिखते हैं एस एन। ये दोनों ही RNA सेल्स के अंदर पाया जाता है, एक न्यूक्लियस में और एक साइटोप्लाज्म में। ठीक, और इन ये जो चार RNA है ये चारों ही अपवाद है। अपवाद इसलिए क्योंकि ये TRANSLATION की प्रक्रिया को रोकने का काम करते हैं, कहीं ना कहीं, सब नहीं करते लेकिन कहीं ना कहीं करते हैं। जिसमें से एक बेस्ट ऑप्शन आपका ये है, ये जो RNA है mi RNA और स्मॉल इंटरफेयरिंग RNA, ये आपका ये वाला RNA जो है इसको हम रेगुलेटरी RNA कहते हैं। इसको रेगुलेटरी RNA क्यों कहते हैं? क्योंकि ये दोनों ही RNA m RNA को बाइंड होने से रोक देता है। कहाँ पे? जो m RNA होता है उस पर जो r RNA ribosomes bind होता है उसको वो प्रक्रिया को रोक देता है, जिस कारण TRANSLATION कंप्लीट नहीं हो पाता। तो इसको लिख लीजिए आप, because of its regulatory TRANSLATION PROCESS By inhibit by inhibiting the mRNA binding with mRNA binding with ribosome. ठीक, कैसे करता है ये काम, इसको भी हम देखते हैं। तो कैसे ये रेगुलेटरी RNA इसको कहते हैं। तो ये सब जो RNA है, पहले तो जो मी RNA S I RNA है, ये RNA से ही मिलके बनता है, सबसे स्मॉल RNA बनता है। तो ये क्या काम करता है, ये आपका m RNA है, जो मैसेजिंग RNA जिसपे प्रोटीन TRANSLATION होगा, वो आके एम आई या एस आई RNA आके इधर बाइंड हो जाएंगे, इसके एक साइड में बाइंड हो जाएंगे, जिससे कि राइबोसोम अब यहाँ पे अटैच नहीं होगा। क्यों नहीं अटैच होगा? क्योंकि इसके प्राइमरी साइड पे ये RNA आके बाइंड हो गया है, माइक्रो RNA बाइंड हो गया है, तो अब ये TRANSLATION की प्रक्रिया को प्रोग्रेस नहीं कर पाएगा, इसलिए हम इसको रेगुलेटरी RNA भी कहते हैं। ठीक, तो Types of RNA में कितने प्रकार के RNA हुए? Types RNA में होता है m RNA, t RNA, r RNA, जिसमें से मेन RNA है m RNA जो कोडिंग स्ट्रैंड है, और जो बाकी के हैं वो नॉन कोडिंग है, यानी वो कोड नहीं करते लेकिन कोडिंग प्रक्रिया में हेल्प करते हैं। तो t RNA क्या काम करता है? ये ट्रांसफर का काम करता है, ये अमीनो एसिड के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको m RNA पे ला के करके प्रोटीन मॉलिक्यूल को बनाता है। ठीक है, और एक पेप्टाइड चेन क्रिएट करता है। और जो r RNA है वो राइबोसोमल RNA है, जो m RNA से बाइंड होकर इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाता है। लेकिन इसके जुड़ने से पहले अगर इनमें से कोई RNA आके बाइंड हो गया यहाँ पे, तो ये आर तो ये जो प्रोसेस होती है वो इस RNA को, जो राइबोसोमल RNA है, उसको बाइंड होने से रोक देगी। और जब इसको बाइंड होने से रोक देगी तो TRANSLATION की प्रक्रिया नहीं होगी। अगर आप TRANSLATION के बारे में नहीं जानते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आपको TRANSLATION से रिलेटेड वीडियो मिल जाएंगे, आप उसको देखिए TRANSLATION की प्रक्रिया कैसे होती है। अगर आप जान पाएंगे TRANSLATION कैसे होता है तब आप समझ पाएंगे कि यहाँ पे mi RNA के जुड़ने से राइबोसोमल क्यों नहीं जुड़ रहा है और राइबोसोमल के ना जुड़ने से TRANSLATION कैसे रुक रहा है। ठीक, यहाँ पे मैं थोड़ा सा हिंट बता देती हूँ कि राइबोसोमल कैसे नहीं जुड़ता तो RNA कैसे कन्वर्ट नहीं होता प्रोटीन में। कहाँ बताया जाए आपको ये, तो जैसे देखिए यहाँ एक स्ट्रक्चर में बताते हैं, ये आपका डीएनए है जो ट्रांसक्रिप्ट होके सिंगल में बदला कोडिंग करने के लिए, ठीक, कोडिंग करने के लिए एक एक सिंगल स्ट्रैंड में बदल गया। ये स्ट्रैंड कैसा है, 5 strand, 3 strand, 3 strand to 5 strand, anti parallel होता है। अगर आप डीएनए का स्ट्रक्चर भी नहीं जानते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसकी लिंक भी मिल जाएगी, उस तरह जाके आप डीएनए के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ सकते हैं। ये एक स्ट्रैंड फोल्ड होके हेयर पिन लोब बनाती है। इस हेयर पिन लोब को हम t RNA कहते हैं, ठीक। अब ये t RNA hair pin lobe, यानी यहाँ लिख देती हूँ हेयर पिन लोब, ठीक। t RNA डाइसर के द्वारा, डाइसर एक एंजाइम है जो डीएनए को कट करता है, तो डाइसर एंजाइम के द्वारा कट कर लिया जाता है। कटिंग, कटिंग करने पे एक माइक्रो RNA बनता है, ये छोटा सा होता है, इसको हम mi RNA कहते हैं, यानी माइक्रो RNA जो यहाँ पे भी हमने बनवाया, ठीक है, माइक्रो RNA बनता है। और ये रिस्क, रिस्क एंजाइम के द्वारा, ये रिस्क एंजाइम का फुल फॉर्म होता है RNA induce, RNA induce silencing complex. इसका काम होता है इस mi RNA को सिंगल RNA में बदलना। जब ये सिंगल RNA में बदल जाता है तो ये कुछ ऐसा दिखता है। अब ये सिंगल RNA में कन्वर्ट हो गया है। अब इसका काम क्या है, ये जो बड़ा स्ट्रैंड m RNA का था, ये स्ट्रैंड m RNA है, ठीक, और ये आपका रिस्क का mi RNA है, तो ये आएगा इधर बाइंड हो जाएगा। ये कौन सी साइट है, प्रमोटर साइट है, प्रमोटर साइट बाइंड हो जाएगा। जब ये प्रमोटर साइट पे आके बाइंड हो जाएगा तो राइबोसोम यहाँ पे आके अटैच नहीं होगा, जिससे प्रोटीन TRANSLATION नहीं होगी, यानी कोडिंग नहीं होगी, ठीक। t RNA और राइबोसोम आके अटैच नहीं होंगे और कोडिंग प्रक्रिया नहीं होगी और वो वहीं पर रुक जाएगा। That's why it's called regulatory RNA, ठीक है।
सो, जितने भी अदर टाइप्स RNA तो उसमें से सबसे इम्पोर्टेंट RNA जो होता है वो मी और एस आई RNA ही होता है। और सब RNA तो सेल्स में होते हैं बट उनका कुछ खास फंक्शन नहीं होता, वो सेल्स में होते हैं और कहीं ना कहीं वर्क करते रहते हैं। सो, अलविदा लेने से पहले जल्दी जल्दी एक बार रिकैप कर लेते हैं। Types of RNA तीन प्रकार के होते हैं, m RNA, t RNA, r RNA, जो कैसे बनता है डीएनए से TRANSCRIPTION की प्रक्रिया के द्वारा। जब डीएनए में TRANSCRIPTION होता है तो दो प्रकार के RNA बनते हैं, coding RNA, non coding RNA. Coding RNA से m RNA, non coding RNA से t RNA, r RNA और अदर टाइप्स RNA. ठीक है, तो जो अदर टाइप्स RNA में ये है आपका अदर टाइप्स RNA. जो अदर टाइप्स RNA है वो कौन से होते हैं, mi RNA, S I RNA, long non coding RNA और स्मॉल, स्मॉल न्यूक्लियर RNA या साइटोप्लाज्मिक न्यूक्लियर RNA. ये चार RNA जो होते हैं ये अदर्स टाइप के होते हैं, जिसमें से मी और एसआई जो होता है वो रेगुलेटरी RNA होता है। कौन सा RNA होता है? रेगुलेटरी RNA. ये रेगुलेटरी RNA क्यों होता है? क्योंकि इसमें जो mi RNA और डाइसर के द्वारा ये सिंगल स्ट्रैंड एसआई RNA तैयार हुआ है वो m RNA से जाके बाइंड हो जाता है। कहाँ पे? प्रमोटर साइट पे। प्रमोटर साइट पे बाइंड होने के कारण ये राइबोसोम को अटैच नहीं करता और रेगुल TRANSLATION की प्रक्रिया शुरू नहीं होती, बंद हो जाती है, जिससे रेगुलेटरी RNA ये कहलाता है। ठीक है, सो ये इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट थे जैसे आप सभी जानते हैं। और नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगी कि ये सभी RNA के कार्य क्या होते हैं और इनके स्ट्रक्चर कैसे होते हैं। So thank you for watching. If you liking little much this section then go to subscribe button and subscribe it and hit the bell icon and don't forget to like the section. Okay, thank you.